पूरे देश में मन की बात कारिक्रम के करीब 4 करोड शुरोता है मन की बात कारिक्रम आज पूरे देश में 18 भाशाओं में और 33 बोलियों में प्रसारित होता है वर्ष 2017 में All India Radio ने एक सर्वे किया था जिसमें ये पता चला था कि 10 में से 2 भारतिय नागरिक, हर 10 में से 2 भारतिय नागरिक मन की बात कारिक्रम को जरूर सुनते हैं यानि पूरी आबादी में से 20 प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो मन की बात कारिक्रम जरूर सुनते हैं मन की बात के सबसे ज़्यादा शूरता बिहार, गुजरात और मद्धप्रदेश में मिले। इस कारिकरम को लेकर सबसे ज़्यादा जागरूखता मनीपुर में पाई गई जो की नौर्थ इस्ट का एक राज्जे है, उत्तरपूर्वी राज्जे है। ये भी पता चला कि 36 गड़, मद्धप्रदेश और उत्तरप्रदेश के ग्रामीन इलाकों में मन की बात को लोग ज्यादा सुनते हैं। मन की बात में सेलफी विद डॉटर, बराक उबामा के साथ बाचीत और चातरों और बच्चों पर परीक्षा का दवाव ना डालने वाले एपिसोड्स सबसे ज़्यादा लोग प्रिय रहे। मन की बात कारिक्रम से 2016 में 4,78 लाक रुपे और 2017 में 5,19 लाक रुपे के राजस्व की कमाई हुई थी। अपनी लोग प्रियता की वज़े से मन की बात को काफी बड़ी वेवसाइक सफलता भी मिली। इस कारिक्रम के दौरान 10 सेकंड के एक विग्यापन की कीमत 2,00,000 रुपे होती है। ये कारिक्रम भले ही रेडियो पर प्रसारित होता हो लेकिन सोशल मीडिया और टेलिविजन पर भी एक सफल कारिक्रम बन चुका है। ये एक अनोखा शो इसलिए भी है क्योंकि रेडियो शो होने के बावजूद करोडों लोग इसे टीवी पर सुनते हैं। शामिल था। ये कारिक्रम इसलिए भी सफल है क्योंकि प्रधान मंतरी मुदी ने इस प्लैटफॉर्म का राजनते किस्तेमाल नहीं किया। यहां पे बड़ी बात ये है कि इसका राजनते किस्तेमाल नहीं हुआ। प्रधान मंत्री ने हमेशा सिर्फ उन्हीं मुद्दों पर बात की जो समाज के लिए जरूरी थे यानि उन्होंने मन की बात के जरीए सामाजिक बदलाव लाने की कुशिश की ना तो उन्होंने कभी बीजेपी की बात की ना अपनी सरकार की बात की और ना ही खुद का परचार किया इसलिए ये कारेकरम बाकी कारेकरमों से अलग दिखता है बाकी जो इनिशेटिव्स हैं उनसे अलग दिखता है